नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में आपका पुनः स्वागत है। शिक्षार्थियों, इससे पूर्व के व्याख्यान में हमने शाला पूर्व बालकों के आहार एवं पोषण के बारे में बात की थी। इस व्याख्यान में हम विद्यालयी बालकों के आहार एवं पोषण के बारे में चर्चा करेंगे। छः से बारह वर्ष के बच्चे विद्यालयी बालकों की श्रेणी में आते हैं और इस अवस्था को हम उत्तर बाल्यावस्था भी कहते हैं। विशेषताएँ एवं शारीरिक परिवर्तनों की बात करें तो इस आयु में अपनाई गई आदतें व व्यवहार आगे चलकर किशोरावस्था की नींव बनती हैं। इस आयु में बच्चे समूह गतिविधियों में रुचि लेना प्रारंभ करते हैं और धीरे-धीरे दोस्तों के प्रति उनका लगाव बढ़ने लगता है। परंतु इस अवस्था में उनकी शारीरिक विकास की दर पूर्व शाला पूर्व अवस्था के मुकाबले धीमी एवं स्थिर होती है। पाँच से आठ वर्ष की आयु के दौरान बच्चे बड़ी मांसपेशियों को छोटी मांसपेशियों की तुलना में ज़्यादा अच्छे से नियंत्रित कर पाते हैं और फिर आठ से बारह वर्ष की आयु में छोटी मांसपेशियों का विकास भी तेज़ी से होने लगता है। किशोरावस्था तक पहुँचने पर बालक शारीरिक वृद्धि, मानसिक विकास तथा संवेगात्मक विशेषताओं से प्रभावित होने लगता है और साथ ही उसे इस अवस्था में अपने परिवार और अपने साथियों के साथ भी सामंजस्य स्थापित करना पड़ता है, जिसमें उसकी बहुत सारी ऊर्जा व्यय होती है। पौष्टिक आहार का इस अवस्था में बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि यदि इस आयु में बालक को पौष्टिक आहार नहीं मिलता तो उसके शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक एवं संवेगात्मक विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। इस आयु में बालकों में क्रियाशीलता और आत्मनिर्भरता दोनों ही बढ़ जाती हैं। वे अपना सभी काम स्वयं करना चाहते हैं, जैसे रोज़मर्रा के काम जैसे नहाना, वस्त्र पहनना, भोजन करना, अपनी वस्तुओं को संभालना। दूसरों का हस्तक्षेप उन्हें अब पसंद नहीं आता। इस अवस्था में बालकों में समूह भावना बहुत प्रबल होती है और दोस्त उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और अधि अधिकांश समय वह अपना दोस्तों के साथ ही बिताते हैं, जिसके कारण वह अपने भोजन पर पर्याप्त ध्यान नहीं दे पाते। और इस अवस्था में बालक सामाजिक मान्यताओं एवं आचरणों को भी सीखता है। इस आयु में बालक पर स्कूल की पढ़ाई, कक्षा में प्रतिस्पर्धा की भावना, सहपाठियों के साथ समायोजन की समस्या आदि कई तरह के दबाव होते हैं, जिससे बालक तनाव में रहता है। यद्यपि इस आयु में बालक को भूख बहुत अधिक लगती है, किंतु विद्यालय के कार्य का भार, गृह कार्य, खेलने से थकान, इन आदि कारणों के वजह से वह भरपेट भोजन नहीं कर पाते।
इस आयु के बालक बहुत जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। वे अपने संपर्क में आने वाली हर वस्तु के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं। उनमें इस आयु में नैतिकता की भावना का विकास होने लगता है। फलतः वह परिवार, समूह, साथियों तथा विद्यालय व समाज के नियमों के अनुसार आचरण करने लगते हैं। किसी विशेष भोजन के प्रति उनकी रुचि इस आयु में बनने लगती है और कई भोजन वह ऐसे पसंद करने लगते हैं और कुछ भोजन उन्हें बिल्कुल नापसंद होते हैं जो जिसको वह बिल्कुल लेना पसंद नहीं करते। इस आयु में हड्डियाँ परिपक्व हो जाती हैं, बच्चों के दूध के दांत गिर जाते हैं और उनके स्थान पर स्थायी दांत आ जाते हैं। शरीर की वृद्धि के साथ खून की मात्रा का भी विस्तार होने लगता है। बाल्य, इस बाल्यावस्था में बालक के हाथ पैरों का विकास शरीर की तुलना में अधिक तीव्रता से होता है, जिससे उनकी टांगें लंबी प्रतीत होती हैं। पोषक तत्वों की मांग की बात करें तो भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के द्वारा इन अवस्था में बच्चों की पोषक आवश्यकताओं को दो समूह में बांटा गया है, सात से नौ वर्ष एवं दस से बारह वर्ष। विभिन्न पोषक तत्वों की मात्रा इस तालिका में दी गई है। ऊर्जा की बात करें तो विद्यालयी बालक अधिक क्रियाशील होते हैं, जिसके कारण इन बच्चों को पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा युक्त आहार देना आवश्यक होता है और यदि उनको ये आहार ना मिले, उनका शारीरिक एवं मानसिक विकास अवरुद्ध हो सकता है। बढ़ती आयु के साथ उनकी ऊर्जा की आवश्यकता बढ़ती है। दस वर्ष के पश्चात बालिकाओं में यह आवश्यकता बालकों की अपेक्षा थोड़ी कम होती है। प्रोटीन, विद्यालयी बच्चों में वृद्धि, शक्ति और मांसपेशियों के रखरखाव के लिए प्रोटीन बहुत महत्वपूर्ण है। नवीन कोशिकाओं के निर्माण, टूटी फूटी कोशिकाओं एवं तंतुओं के निर्माण के लिए प्रोटीन युक्त भोजन लेना अति आवश्यक होता है। इस अवस्था में प्रोटीन की पूर्ति हेतु बच्चों के आहार में पर्याप्त मात्रा में दूध, अंडा, मांस, मछली, दालें, सोयाबीन आदि सम्मिलित करने चाहिए। बच्चों में वसा विशेष रूप से ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो होते हैं, संग, उनके मेंटल डेवलपमेंट यानी संज्ञानात्मक विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। बच्चों को प्रत्यक्ष रूप में वसा तेल, घी, मक्खन आदि के रूप में दी जा सकती है। इसके अलावा वसा घुलनशील विटामिनों जैसे विटामिन ए, डी, ई एवं के के संचरण के लिए भी आहारी वसा आवश्यक है। कैल्शियम की बात करें तो इस आयु के बच्चों में दांतों एवं अस्थियों के विकास के लिए कैल्शियम अति आवश्यक है। इस आयु में जैसे हमने बात करी कि बच्चों के दूध के दांत टूटकर उनके स्थान पर स्थायी दांत उगते हैं, तो इस आयु के बच्चों को दूध व दूध से बने उत्पाद अधिक मात्रा में खिलाने चाहिए। और कैल्शियम के अवशोषण के लिए विटामिन डी आवश्यक होता है, तो विटामिन डी की मांग भी इस अवस्था के लिए पूरी होनी अत्यंत आवश्यक है। परंतु जैसे विटामिन डी धूप की रोशनी से मिलता है, सूर्य की रोशनी से, तो अगर बालक बाहर खेलने में अधिक समय व्यतीत करता है तो वह इस मात्रा को पूरी कर लेता है।
इस आयु में शरीर की वृद्धि और विस्तार के साथ साथ रक्त की मात्रा का भी विस्तार होता है और यदि लौह लवण की कमी हो जाए तो बच्चे को अनीमिया हो सकता है, जिससे उसको थकान, कमज़ोरी होने लगती है और उसकी शारीरिक क्रियाएँ प्रभावित हो जाती हैं। लौह लवण की कमी होने पर बच्चे को ध्यान केंद्रित करने में भी समस्या हो सकती है, जिससे विद्यालय में उसका शैक्षणिक प्रदर्शन खराब हो सकता है। इसकी पूर्ति के लिए बच्चों के आहार में साबुत अनाज, फलियाँ, हरी पत्तेदार सब्जियाँ जैसे पालक, मेथी, बथुआ, ये सब सम्मिलित करने चाहिए। और यदि बच्चे हरी सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते तो ऐसे में उनको सब्जी के बजाय बजाय मेथी की पूरी, बथुए के पराठे, पालक का सूप अर्थात उनका रूप बदल कर खिलाना चाहिए। लौह लवण के अच्छे अवशोषण के लिए उनको विटामिन सी से संपन्न स्रोतों को भी खिलाना चाहिए, जैसे खट्टे फल आदि। विटामिन ए की बात करें तो विटामिन ए आँखों की रोशनी के लिए बहुत आवश्यक है और साथ ही विटामिन ए की कमी अगर यदि बच्चों में हो जाए तो बच्चों में संक्रमण से लड़ने की क्षमता भी कम हो जाती है। तो ऐसे में बच्चे के आहार में विटामिन ए से युक्त खाद्य पदार्थ जैसे गाजर, पपीता, आम, पीले फल, इनका समावेश करना चाहिए। विटामिन बी समूह विद्यालय की विद्यालयी बालकों में बी विटामिनों की मांग भी आयु के साथ साथ बढ़ती है और बालिकाओं में बालिकाओं की अपेक्षा में बालकों में यह अधिक होती है। हालाँकि पिरिडॉक्सिन और फोलिक अम्ल की दैनिक मांग 10 से 12 वर्ष के दौरान बालक और बालिकाओं में समान होती है। विटामिन सी बच्चों को विभिन्न रोगों से बचाव तथा रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी की आवश्यकता होती है और विटामिन सी के नियमित सेवन से सर्दी, खांसी व अन्य तरह के संक्रमणों का खतरा भी कम हो जाता है और साथ ही विटामिन सी शरीर में विटामिन ई की आपूर्ति को पुनर्जीवित करता है और लौह लवण की अवशोषण की क्षमता को भी बढ़ाता है। यह एक एंटी एलर्जिक और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी काम करता है, दांत और मसूड़ों को भी स्वस्थ रखता है। तो बच्चे के आहार में विटामिन सी से भरपूर खाद्य पदार्थ अवश्य होने चाहिए। मैग्नीशियम एवं जिंक की बात करें तो इन दोनों की ही आवश्यकताएँ आयु के साथ बढ़ती हैं। 10 से 12 वर्षों के दौरान मैग्नीशियम की आवश्यकता बालकों की अपेक्षा बालिकाओं में अधिक होती है, जबकि जिंक की आवश्यकता दोनों में समान होती है। मैग्नीशियम और जिंक की कमी से कई प्रकार के विकार उत्पन्न हो सकते हैं, जिनके बारे में हम शाला पूर्व बालकों के आहार एवं पोषण में चर्चा कर चुके हैं। कई तरह की भोजन संबंधी समस्याएँ देखने को मिलती हैं विद्यालयी बालकों में, जैसे बच्चे इस आयु में कुछ विशिष्ट भोजन से इनकार कर सकते हैं, किसी विशेष भोजन में रुचि दिखाते हैं और उन्हें खाना पसंद करता है, जबकि कोई विशेष भोजन उन्हें इस आयु में पसंद नहीं होता और वो उसे छूते भी नहीं हैं। इस आयु के बच्चे हरी पत्तेदार सब्जियां और अन्य सब्जियां जैसे लौकी, तोरई, टिंडे, करेले, कद्दू, ये सब खाना कम पसंद करते हैं और कई बार वह अपने काम में, खेलने में इतने व्यस्त होते हैं कि भोजन ही नहीं करते। तो इन सब का असर बालक के पोषण पर भी पड़ता है। तो ऐसे में हर संभव कोशिश करनी चाहिए कि बालक विविधता से पूर्ण भोजन ग्रहण करे, चाहे वह थोड़ी मात्रा में ही करे।
एलर्जी एवं फ़ूड इंटॉलरेंस यानी खाद्य असहिष्णुता देखने को मिल सकती है इस अवस्था में। विद्यालय की, विद्यालयी बालकों में अक्सर कुछ खाद्य पदार्थों जैसे अंडा, दूध या मूंगफली के प्रति एलर्जी देखी जाती है। इसके अलावा कुछ बालकों में गेहूँ में पाए जाने वाले प्रोटीन जिसे हम ग्लूटेन कहते हैं और दूध में पाई जाने वाली शर्करा जिसको हम लैक्टोज़ कहते हैं, उसके प्रति भी असहनीयता देखने को मिलती है। तो ऐसे में आहार से इन खाद्य पदार्थों को पूरी तरह हटाना पड़ता है, जिससे उनके पोषण स्तर प्रभावित हो सकता है। ऐसी स्थिति में आवश्यक है कि बालक को जिस खाद्य पदार्थ से एलर्जी हो, उसका विकल्प बालक को दिया जाए या फिर डॉक्टरी सलाह लिए जाएँ। रक्ताल्पता हो सकती है इस आयु में। इस आयु के बालकों में लौह लवण की कमी से होने वाली रक्ताल्पता एक आम समस्या है जो दो से नौ वर्ष के बच्चों में देखने को मिलती है, जिनका आहार ज़्यादातर दूध व दूध से बने व्यंजनों पर आधारित होता है और उनके आहार में लौह लवण के खाद्य स्रोत बहुत कम या नहीं होते हैं। रक्ताल्पता से पीड़ित बच्चे स्कूल में अच्छा शैक्षणिक प्रदर्शन नहीं कर पाते, कमज़ोरी व थकान महसूस करते हैं। और इसके लिए ज़रूरी है कि उनके आहार में लौह लवण के उत्तम स्रोत जैसे मांस, कलेजी, साबुत अनाज, हरी पत्तेदार सब्जियाँ आदि सम्मिलित किए जाएँ। मोटापा भी देखने को मिलता है इस अवस्था में बालकों में। यह एक आम समस्या है आजकल के युग में। जब से हमारी जीवन शैली में टीवी, इंटरनेट, मोबाइल इन्होंने अपनी जगह बनाई है तो धीरे धीरे बच्चों ने शारीरिक खेल बहुत कम कर दिए हैं। बच्चे हमेशा इंटरनेट और मोबाइल में ही गेम्स खेलते रहते हैं। इसकी वजह से उनकी शारीरिक जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो बहुत कम हो जाती हैं। और साथ ही इस, इसके साथ ही बच्चे, आजकल के बच्चे जंक फ़ूड का बहुत अधिक सेवन करते हैं, जैसे noodles, burger, pizza, cold drink. और बहुत कम आयु में इतनी अधिक कैलोरी लेने से और फिज़िकल एक्टिविटी बहुत कम होने से वह मोटापे से ग्रस्त हो जाते हैं। और आगे जाकर ये मोटापा वयस्क अवस्था में उनके लिए कई बीमारियों का कारण बन सकता है, जैसे मधुमेह, हृदय रोग, उच्च रक्तचाप आदि। इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों को जंक फ़ूड के स्थान पर घर का बना साफ़, स्वच्छ और पौष्टिक भोजन दिया जाए और उन्हें टीवी, इंटरनेट, मोबाइल के साथ अधिक वक्त बिताने की बजाय शारीरिक खेल कूद के लिए प्रेरित किया जाए। कोई आहार विकार देखा जा सकता है इस अवस्था में विद्यालयी बालकों में, जैसे एनोरेक्सिया नर्वोसा, बुलीमिया नर्वोसा और बिंज ईटिंग। एनोरेक्सिया नर्वोसिया से ग्रस्त बालक, एनोरेक्सिया नर्वोसा से ग्रस्त बालक अपने शरीर के वजन व आकृति को लेकर संतुष्ट नहीं होते और वजन घटाने को लेकर वह भूखे रहते हैं, जो स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएँ पैदा कर सकता है। यह विकार इस आयु में लड़कियों में ज़्यादा देखने को मिलता है। बुलीमिया नर्वोसा से ग्रस्त बालक थोड़े समय में अधिक और बार बार भोजन खाते हैं और फिर ज़बरदस्ती उसको उलटते हैं या उल्टी करते हैं और फिर अत्यधिक व्यायाम करते हैं। तो बिंज ईटिंग विकार से ग्रस्त बालक रोज़ाना अधिक खाना खाते हैं और भोजन पर नियंत्रण नहीं कर पाते और इसमें बालक भूख न होने पर भी खाते हैं और तब तक खाते रहते हैं जब तक कि उनको पेट भरने के बाद बेचैनी महसूस न हो।
ये सभी समस्याएँ देखा जाए तो आमतौर पर बालिकाओं में ज़्यादा देखी जाती हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि बच्चों के आसपास डाइटिंग या आहार नियंत्रण की बात ना करें और उनमें स्वस्थ शरीर की भावना पैदा करें। दांतों में सड़न भी देख सक, दिखी जाती है इस अवस्था में बच्चों में, क्योंकि इस आयु के बच्चे यदि मीठे व्यंजन, टॉफ़ी, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक आदि का सेवन अधिक करते हैं तो उनमें यह प्रॉब्लम देखी जाती है। इस तरह के भोजन अक्सर बच्चों के दांतों में चिपक जाते हैं, जिससे दांतों में सड़न पैदा हो सकती है। और अगर बच्चा नियमित रूप से अपने दांतों की सफ़ाई नहीं करता तो भी उसके दांत सड़ जाते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि इस तरह के मीठे व्यंजन और टॉफ़ी, चॉकलेट वगैरह बच्चों को सीमित मात्रा में दें और उनको साफ़ सफ़ाई के लिए सचेत रहने की प्रेरणा दें। भोजन संबंधी आदतों की बात करें तो आ, कुछ बिंदु हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए। विद्यालय की विद्यालयी बालकों के आहार में विविधता लाने के लिए उनकी थाली में कम से कम एक प्रकार का दुग्ध उत्पाद, एक प्रकार की सब्ज़ी, एक प्रकार के मांस, मछली या दाल, किसी कोई एक प्रकार का फल और एक प्रकार का अनाज अवश्य होना चाहिए। बालक को हर तरह के भोजन के लिए प्रेरित करना चाहिए। बालक को खाद्य पदार्थों के स्वास्थ्य लाभ और पोषण के महत्व के बारे में बताना चाहिए, क्योंकि यह उसे किसी भोजन को पूर्ण रूप से अपनाने और खुश होकर उसे खाने के लिए तैयार करेगा। रात के खाने के बाद सुबह के नाश्ते के लिए एक लंबा अंतराल होता है और इसमें बच्चे के अधिक भूखा होने की संभावना होती है, किंतु समय कम होता है और बच्चों को सुबह सुबह स्कूल जाना होता है तो कई बार वह नाश्ता भी नहीं करते और धीरे धीरे उनकी आदत बन जाती है। नाश्ता न करना स्कूल में उनके प्रदर्शन को नकारात्मक तरीके से प्रभावित करता है, इसलिए बच्चों को नाश्ता करने के लिए ज़रूर प्रोत्साहित करना चाहिए। बच्चों को सुबह जल्दी स्कूल जाना होता है, इसलिए सुबह का नाश्ता पूर्ण व पौष्टिक होना चाहिए, जिससे खाने में कम समय लगे। अतः उन्हें दूध, अंडा या इससे बना कोई व्यंजन हम दे सकते हैं। दोपहर का खाना चूँकि बालक विद्यालय में अपने साथियों के साथ खाता है, इसलिए ज़रूरी है कि उसका भोजन देखने में आकर्षक हो और साथ ही स्वादिष्ट और पोषण से भरपूर भी हो। बच्चों के आहार में फल व सब्ज़ी अवश्य शामिल शामिल करने चाहिए ताकि उनकी विटामिन और खनिज लवण की ज़रूरत पूरी हो सके। और भोजन में नवीन भोज्य पदार्थों का समावेश इस तरह से करना चाहिए कि बच्चे उसको उत्सुकता और प्रसन्नता से ग्रहण कर सकें। यदि कोई बालक कोई विशेष आहार पसंद नहीं करता तो उसके रूप, आकार एवं पकाने की विधि में परिवर्तन करना चाहिए। स्नैक्स सक्रिय बच्चों के लिए एक स्वस्थ आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा है, इसलिए पौष्टिकता के साथ साथ उसको उच्च ऊर्जा वाले नाश्ता देना चाहिए। बच्चों को भोजन बनाने व भोजन बनाने की योजना में शामिल करना चाहिए, इससे बच्चों को भोजन करने में रुचि बनी रहती है। और बच्चों को भोजन करने के लिए शांत, मधुर व प्रेम भरा वातावरण दें और उनको परिवार के साथ बैठकर भोजन करने के लिए प्रेरित करें। तो आपने इस व्याख्यान में देखा कि किस प्रकार विद्यालयी बालकों के आहार और पोषण से संबंधित जानकारी ली जा सकती है। और।